कोची, बैंगलोरू, कोलकता, नोएडा, भुवनेश्वर, चन्नाई, देल्ली, मुंबई, इंदौर, दीमापूर, हैदराबाद, एहमदाबाद और यू कह सकते हैं जैसा मैंने बताया औल ओवर इंडिया की वेकेंसी है इस वेकेंसी में जाने से पहले मेक शोर की आपने पि इंटर्वू थे, यह जो वीडियो था, इसमें मैंने मैकसिमम बात किया था वाक-इन इंटर्वू के बारे में, तो अगर आपने इसे देखा नहीं है, तो जाकर जरूर देख लीजगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने इसका लेंक डाल रखा है, तो वहां पर एक कुशन बार-बार आ रहा था, और वो ये, कि सर, एक पर्टिकुलर लोकेशन पे, जिस मैं सबसे खास था, कोल का था, यहां पे वैकन्सी का अपडेट बताईए, तो फ्रेंट्स, आज के इस वीडियो में, मैं अभी के टाइम में, इंडिगो एरलाइन्स में, जो भी ग्रा इंडिगो एरलाइन्स में, कैबिन क्रूग बनने के लिए, केवल फीमेल कैडिडेट ही, इलिजिबल है, क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, 12th pass, हाई टाप की होनी चाहिए, 155 cm, कोई भी वीजिबल टैटू नहीं होना चाहिए, इस तरह से, जो की उनिफॉर्म पहनने के बा इंडॉर, दीमापूर, हैदराबाद, एहमदाबाद और यू कह सकते हैं, जैसा मैंने बताया, आल ओवर इंडिया की वेकेंसी है, इस वेकेंसी में जाने से पहले, make sure की आप अपलाई कर लेंगे, अपलाई करने के बाद जो कोड मलता है, आपको अपने रिजूम पर लिख रैंप डिपार्टमेंट के लिए, अगर आप जाते हैं एंटर्वू के लिए, तो वीडियो के स्क्रीन पे जो भी अभी आप डक्यूमेंट्स देख पा रहे हैं, आप इनको साथ में कहली कर लीजेगा, और अब बात करते हैं इसकी ऐलिजबल्टी क्राइटेरिया के रिया इंडिको एरलाइनस में ग्रााउंड स्टाफ मेल फिमल दोनों बन सकते हैं, फ्रिशर एक्स्परियेंस दोनों बन सकते हैं, आप कहीं से भी पलॉण 레沒錯 कि विण करते हैं, किसी भी स्टेट किसी भी स्टेटी से, आप जो बन सकते हैं, और अप क्रालिफिकेशन आप specific division, आप को apply करना होगा अपना कैसे करते हैं उसके regarding में आपको आगे guide करता हूँ अभी बात करते हैं interview के लिए कुछ खास जरूरतों के बारे में कुछ main criteria के बारे में कुछ छास बातों के बारे में जो की आपको ध्यान देना होगा अगर आप जा रहे हैं इंटड्य के लिए इंटर्वी में जाने से पहले आपका अटायर सही होना चाहिए जब आप जाएंगे इंटर्वी के लिए तो आपका अटायर यानि कि जो भी आप पहन कर जा रहे हैं वो सही हो बिल्कुल आप विल्ल गुरूम्ड हो सही तरीके से जितने भी ड़कुमेंट्स आपको आप इन सभी को कर लीजेगा तो जैसा कि मैंने बताया या फिर इंडिको बोलती है कि आने से पहले आपको अपलाई करना है और उस कोड को आपको इंटर्वी के टाइम में दिखाना है अपलाई करने के बाद आपके रिजूम को अभी तक जब मैं ये वीडियो बना रहा ये उपर वाली वीडियो को ज़रूर देखे का बेस्ट अफ लाग